आज कुछ अलग खाने का मन था तो सोचा क्या ही बनाऊँ, तो देखा फ्रिज खोल के तो उसमें ढेर सारे छोटे छोटे मिनी बैंगन यानी ब्रिंजल रखे हुए थे। तो उसकी सब्ज़ी तो ऑलरेडी मैंने अपलोड कर रखी है वीडियो यूट्यूब पे, तो फिर भी मैंने देखा कि चलो भाई इसकी भी एक बनाते हैं यूनिक सी सब्ज़ी, तो हमने बनाया है। तो ये देखिए हमने हाफ़ के जी ले लिया है छोटे छोटे बैंगन, तो बहुत ही सुंदर और प्यारे लग रहे हैं ये छोटे छोटे बैंगन। और साथ में हमने चॉप कर लिया है टमाटर और प्याज को। और ये देखिए हमने तेल में अच्छी तरह से फ्राई कर लिया है बैंगन को, डीप फ्राई कर लेना है। तो ये देखिए गोल्डन ब्राउन एकदम सुंदर सी कलर आ चुकी है और आधी पक भी चुकी है। तो बचे हुए तेल में हमने एक चम्मच मेथी ऐड कर लेना है, कटे हुए प्याज ऐड कर लेना है दो, इनको अच्छी तरह से भून लेना है, गोल्डन ब्राउन कर लेना है। दो चम्मच हमने जिंजर और गार्लिक का पेस्ट यानी अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड किया है और dhaniya powder ऐड की है और haldi powder ऐड की है। एक चम्मच अच्छी तरह से अगर मसाले भून जाए तो एक चम्मच हमें बेसन ऐड कर देना है। इससे जो टेस्ट आएगी ना वो बहुत ही अच्छी आएगी और ग्रेवी भी जो हमारी है वो गाढ़ी हो जाएगी। तो इन सभी को और स्वाद के अनुसार नमक ऐड करके अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है मसाले को। और दो चॉप किए हुए हमने इसमें टमाटर ऐड कर दिया है। तो ये देखिए टमाटर को ऐड करके अच्छी तरह से इन्हें भी भून लेंगे। थोड़ी देर ढक के हम छोड़ के इन्हें पका लेंगे टमाटर को भी। और साथ में ले लेते हैं थोड़ा सा पानी ताकि टमाटर अच्छी तरह से पक जाए। तो ये देखिए तेल छुप छोड़ चुकी है मसाले हमारे, तो यानी कि मसाले अच्छी तरह से भून गए हैं। साथ ही में हम ले लेंगे थोड़े से धनिया पत्ते अभी, और फिर बाद में हम गार्निश करेंगे धनिया पत्ते के साथ। तो ये देखिए मसाले सभी टमाटर वगैरह भून चुके हैं। एक गिलास पानी ऐड करके इन्हें हम खदका लेते हैं। और ये देखिए खदकने के बाद हमने जो बैंगन को फ्राई किया था उनको हम एक एक करके ग्रेवी में डाल लेंगे और इसको अच्छी तरह से खदका लेंगे। ढक के थोड़ी देर के लिए हम दो मिनट के लिए पका लेंगे। तो ये देखिए सब्ज़ी हमारी रेडी है और इसे गार्निश करिए धनिया पत्ते के साथ और लाइक एंड सब्सक्राइब करें। और चलिए इसे हम चावल के साथ एंजॉय करते हैं। आप चाहो तो रोटी पराठे पराठे के साथ भी ये बहुत ही अच्छे लगने वाले हैं, तो आप पराठे के साथ भी इसे एंजॉय कर सकते हो। तो मैंने लंच में ये खाया है, तो आप डिनर में भी खा सकते हो। तो ये देखिए हमारी प्लेट जो है वो लग चुकी है। आप अपनी भी प्लेट लगा लें और इंजॉय कीजिए। और प्लीज़ अच्छा लगा हो तो शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करें। Thank you for watching my video. और baigan ki sabji आप इंजॉय करें। आपको मैं बता नहीं सकती कि ये चावल के साथ कितना अच्छा और टेस्टी लग लगता है। और साथ में अगर आपने अगर अपने घरों में ट्राई किया तो इसमें एक चम्मच दही ज़रूर डालिएगा, इससे और भी जो टेस्ट है ना, खट्टापन है ना, वो बहुत ही अच्छी लगेगी और केरला के जैसी सब्ज़ी लगेगी। तो।